दिवाली आ रही है तो मैंने सुचा चलिए दिवाली की इस शुब अफसर पे बेसन की लड़ू बनाया जाएं जो कि मुझ में घुल जाने वाले बहुत ही डिलिशियस, सुपर पॉपिलर अक्रॉस इंडिया जो कि सारे फेस्टिवल्स, वेडिंग्स, सेलिब्रेशन्स में ख बेसन हिंदी वर्ड है, ग्राम फ्लार का और इसको लड़ू के शेप में सारे फेस्टिवल्स में खाते हैं, तो आएए रेसिपी की शुरुवात करते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहला स्टेप हमारा बेसन रोस्टिंग का है, यहाँ मैंने तीन कप लड़ू बेसन ले लिया इसे हम मोटा बेसन भी कहते हैं, और इसको आप स्लो फ्लेम पे 10 मिनुट तक भूनेंगे, जब तक कि लाइट ब्राउन ना हो जाए, भूनते समय आप इसको लगातार चलाते रहेंगे, ताकि यह इवनली ब्रोस्ट हो, अदोइस कहीं कहीं ब्राउन पैचेस आ सकते हैं, अ अगर आपको अप लगता है कि बेसन अच्छे से देसी घी में नहीं लिपटा है, तो आप थोड़ा सब घी और भी डाल सकते हैं, घी में बेसन को अच्छे से भूनिये, जब तक बेसन गोल्डेन ना हो जाए, और उसमें अच्छी बढ़िया खुश्पू ना आने लग जा है, साइट से ये इंडिकेशन है, और हमारा रोस्ट किया हुआ लड़ू बेसन तयार है, एक स्टेप है मगज के बीच पूना, मगज के बीच मैंने यहाँ दो टेबल स्पून ले लिये हैं, और इसको सिंपल ड्राय रोस्ट करना है, तब तक यह जब तक यह क्राकल ना करन करने से शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, हमारा रोस्टेट मगज के बीच तयार है, तो चलिए हम लड़ू बेसन को बांदने की त्यारी करते हैं, यहाँ मैंने भूना हुआ बेसन लिया है, जो की हलका सा वाम है, जाधा हॉट भी नहीं है, गरम भी नहीं है, बिल्कुल ठ कर देंगे, जब आप बेसन को शकर में मिक्स करते हैं, तो बेसन बिल्कुल भी गरम नहीं होना चाहिए, हलका हलका गुनगुना होना चाहिए, अब इसके बाद आप एक मुठी भर बेसन लीजे और उसको अपने हाथों की सहायता से चारो साइड से लड़ू के शेप में य कि हमारे क्विक यामी डिलिशिस बेसन के लड़ू तयार हैं, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करिएगा और मुझे प्लीज बताएगा कि आपकी बेसन के लड़ू कैसे बने, तो चलिए मिलती हूँ, आप सभी को अपने नेक्स्ट वीडियो में होप करती हूँ कि आ कि लिए आप सब अपना ध्यान रखे, ठेक केड़ एवरिवान, बाबाई